सो हे गाईस केसे हो सब आप से चुछ रोंगे यारी वोईस में कुछ मजा नहीं आ रहा है इसी तरह से जब आप अपने वीडियो में अपनी वोईस को डालते हो तो मजा लोगों को भी नहीं आता तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे केसे अपनी वोईस को अच्छे से रिकोर्ट करके उसे बहतरीन बनाया जाए एडिट करके तो मैं आपको लाइव रिकोर्ट करके बताऊंगा और लाइव उसे एडिट करके भी बताऊंगा मैं दीपक दिया चैनल पर कैसे एडिट करता हूँ दीपक दिया 2.0 चैनल पर कैसे एडिट करता हूँ दोनों चैनल की मैं आपको सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूँ और अगर आपको Oda City का A भी नहीं आता है तो भी बेसिक से लेवल से भी आप सीख सकते हो बहुत ही माइकरोफोन लेकिन PC में वाइस को एडिट करने के लिए मैं आपको यह बिल्कुल भी नहीं कहूँगा कि आपको यहाँ पर माइकरोफोन चाहिए होगा क्या मतलब इसका आप फोन में भी अपनी वाइस को रिकोड कर सकते हो और उस रिकोड की हुई वोइस को आप PC में गलती है उसको रोकता है ताकि voice बिगड़े ना और voice एकदम clear आए आप सोचे रहोंगे कि सिर्फ हवा को रोकने के लिए इसका use क्यों किया जाता है इसके लिए तुम कुछ भी उसकर सकते हैं फोन का भी उसकर सकता हूं इसके आर पर भी हवा नहीं जाती होता है कि phone फिर voice को भ इफिकल्ट नहीं इधर पिन लगाओ उधर पिन लगाओ खतम बस इतना आपको करना है इस पूरे setup की link आपको description में मिल जाएगी और यह पूरी process करने के बाद में आपको open करना है Oda City software Oda City सबसे ज्यादा use की जाना वाला software है audio editing में ठीके तो इसीख हम use करेंगे यह totally free software है description मे में आपको link भी दे दूँगा वहाँ पर जाकर आप free में download भी कर सकते हैं और download करने के बाद इस तरह सिसका कुछ interface है और यह देखिए यहाँ पर यह microphone हमारा बता रहा है Blue Snowball आपको फेले mic को connect करना है उसके बाद में Oda City software को open करना है तो देखिए microphone यहाँ बता रहा है speaker की जादा changes आपको नहीं करने है तो यह इस तरह से कुछ interface है अगर आपको difficult लग रहा है तो कोई बात नहीं सबको लगता है starting में एक दो बार आप करोगे आप सीख जाओगे और बात में फिर आपको बहुत ही मज़ा आएगा इसमें record करने में और इसमें edit करने में तो सब से पह सकते हैं या फिर आप drag and drop भी कर सकते हैं directly हो जाएगा तो यह तो बात होई कि बाहर की audio को इसमें लाकर edit कैसे करें अब हम बात करते कि इसमें record करके इसमें edit कैसे करें तो इसमें record करने के लिए simply आपको जो rate यहाँ पर दिख रहा है बटन इस पर click करके आप अपनी audio को record करना start कर सकते हैं अगर हम इस पर click करेंगे तो यह देखिए यह यहाँ पर हमारी audio record होना start हो गई है इस पर हम click करेंगे तो यह stop हो जाएगे फिर से अगर हम यहीं से resume करना है यहीं से recording फिर से start करना है तो फिर से हम इस पर click करेंगे तो यह देखिए यह फिर से यहाँ से recording start हो यहां से हम stop करेंगे और यहां से यह record होना start हो जाएगी और एक और बात जब हम इसे play करते हैं तो example के लिए अगर यहां से हम play करेंगे तो यह देखिए, यह यहां पर हमारी audio record होना start हो गई है लेकिन आपको stop यहां से करना है ताकि आप वहीं से फिर से उसे play कर पाई जहां पर आपने उसे stop की थे example के यहां पर stop की तो अब अगर हम इस पर click करेंगे तो फिर से यहीं से start होगी लेकिन अगर हम यहां पर click करेंगे तो यह starting से start होगी example के लिए यह देखिए तो यह देखिए, यह यहाँ पर हमारी audio record होना start हो गई है तो यह तो हो गई, आप play, pause, record करना इतना तो आपको बहुत simple है सीख गए होंगे यहाँ पर एक feature यह cut option है, यह copy का है, यह paste का है cut करना एक्जांपल के लिए आपको यह वाला part cut करना है audio का तो इसको हम select करेंगे, आप इससे करके select कर सकते हैं select करना एक बात आप इससे cut कर सकते हैं या फिर control plus X से भी आप cut कर सकते हैं, यह तो हो गया cut option और example के लिए आपको इस file को copy करके आगे चिपकाना है तो हम यहां से copy करेंगे और मानलो इससे हमें यहां पर रखना है इस part को, तो हम control plus V दवाएंगे यहां पर control plus V से भी हम कर सकते हैं और यहां से भी हम paste कर सकते हैं यह जो paste option यह click करेंगे तो भी यह देखिए यह वाली जो voice थी, यह यहां पर आ गई है यह हो गया complete इसके बाद में यह तो यह तीनों feature हो गए यहां पर plus पर हम click करेंगे तो यह zoom in हो जाएगा इस पर हम minus पर click करेंगे तो zoom out हो जाएगा तो यह इसकी feature थे यह main काम नहीं है, main काम तो editing है जिसके लिए मैं आया हूँ और वही मैं आपको सिखाऊंगा तो अब हम करेंगे एक voice record करेंगे अच्छे से और फिर उसको edit करेंगे पहले हम बात करते हैं दीपक दया चैनल के लिए motivational videos में में कैसे अपनी voice को edit करता हूँ उसके बारे में हम बात करते हैं तो अब मैं आपको अपने एक वीडियो की voice recording करके बताऊंगा जिस पर 7.8 million views है उसकी starting की voice हम record करेंगे और उस voice को मैं आपको edit करके बताऊंगा तो चलिए recording को start करतें तो ये rate बटन पर यहाँ पर मैं click करता हूँ कभी अगर बनना हो तो बाज बनना लेकिन कभी भी तोता मत बनना तोता बोलता तो बहुत है लेकिन ज्यादा उचाय तक उड़ नहीं सकता बाज बोलता बहुत कम है लेकिन सबसे उचाय पर उड़ता है एक बाज और बाकी पंचियों का राजा होता है एक बाज आज मैं आपको पांच इसे लेसन के बारे में बताऊंगा चुकि हर इंसान को बास से सीखने चाहिए और लाइफ की बहुत बड़ी लर्निंग है इन पांचों पॉइंट्स में तो फाइनली हमारी ये वोईस रिकोर्ट हो चुकी है अब मैं आपको इसको प्ले करके बता देता हूँ कभी अगर बनना हो तो बास बनना लेकिन कभी भी दोता मत बनना दोता बोलता तो बहुत है लेकिन ज्यादा उचाय तक उड़ नहीं सकता तो सबसे पहले हम रिमूट करेंगे बेगराउंड नोईस व्यसे तो यहाँ पर नहीं है लेकिन फिर भी अगर आती है तो आप किसे रिमूट कर सकते हो या फिर अगर यहाँ पर थोड़ी सी भी अगर बेगराउंड नोईस है एक्जामपल के लिए यहाँ पर मेरा जोड़ी सी भी रखावा इसमें कम से कम 6-7 फेन है तो इसकी वोईस आती है कम्पूटर के फेन्स की तो उसकी वेक्डाउंड उसको हम कैसे रिमूट करें तो इसे हम जूम करते है अब हमें किसी एक खाली पार को सेलेट करना है जहाँ पर थोड़ी नोईस आ रही है यह रहा हो पार इस पार को हम सेलेट करेंगे यहाँ पर थोड़ी यह दोखो malicious नोईस दीख रही है इस पार को हमने सेलेट किया effect में हम जाएंगे effect में जाने के बाद यह noise reduction यहाँ पर दिख रहा है इस पर हम क्लिक करेंगे gate noise profile पर हम क्लिक करेंगे यह select हो चुका है उसके बाद डबल क्लिक करके इस पूरे को हमें select कर लेना है आप control प्लस ए दबा कर भी select कर सकते हो और उसके बाद में effect में आपको जाना है और यहाँ पर repeat noise reduction पर आपको click कर देना है यहाँ पर मैं click कर दाओं अब यह देखिए यह पूरा part यहाँ का पूरा clean हो चुका है यह देखिए आप में से कई सार लोग एमन में question आ रहा होगा कि यह जो खाली part था यहाँ पर तो clean हो गया यहाँ से तो background noise remove हो गई लेकिन यहाँ पर हम बोल रहे थे यहाँ से background noise remove हुई या नहीं हुई तो इस concern है यहाँ से भी background noise remove हो चुकी है ठीक है तो यह simple सा step था background noise remove करने का एक बार remove करने के बाद में भी अगर आपकी background noise ठीक से नहीं होती है तो फिर को आपको क्या गणना है फिर से आपको यह select करना है फिर से आपको effect में जाना है और फिर से आपको वही process करना है तो पूरी दर से आपकी background noise remove हो जाएगी तो यह simple सा step था तो background noise यहाँ पर remove हो चुकी है कभी अगर बनना हो तो बास बनना विस्टो तो नहीं थी लेकिन जो थी वो भी गया हो चुकी है और अब हम बात करते हैं second step के बारे में और सबसे important step according to me यानि उसके बिना motivational video में motivation ही नहीं है मेरा है मानना है और उस setting का नाम है reverb ठीक है तो इसे हम double click करके पूरा select कर लेते हैं इसके बाद में हम जाना है effect में उसके बाद में हम जाते हैं यहाँ पर reverb यह रहा reverb पर हम click करते हैं और फिर management में जाना है factory preset default यह जो setting है यह आपको शायद already मिलेगी और preview पर click करके हम यह जान सकते हैं कि यह apply होने के बाद में कैसा लगएगा तो हम preview देख लेते हैं कि कैसा लग रहा है यह सारा effect apply होने के बाद में कभी अगर बनना हो तो बाज बनना लेकिन कभी भी दोता मत बनना दोता बोलता बोत है अच्छा हो रहा है गूंज रही है वोईस डम कर रही है रेवर बार आ है motivation टाइप और गूंज रही है अच्छा लग रहा है यह 45 में इसे यहां कर दे है dumping को भी हम थोड़ा सा कम कर देते हैं यह 40 हम इसे रख देते हैं उसके बाद में weight gain को भी हम मैं-3 कर देता हूँ अब हम इसे देखते हैं यह लग तो कमाल की रही है लेकिन इसे थोड़ा और कमाल की बनाते हैं रेवर्ब को में थोड़ा सा 50 कर देता हूँ यहां पर मैं 50 किया और इसको में माइनस 2 कर देता हूँ फिर हम preview देखते हैं कभी अगर बनना हो तो बास बनना लेकिन कभी भी दोता मत बनना अब आया ना motivation वीडियो में असली motivation तो इसे हम मोग्या करेंगे तो सबसे पहले हमने background noise को remove किया उसके बाद में हमने reverb को apply किया और अब हम बात करते हैं next step के बारे में और उसके बिना मुझे अपनी voice बहुत ही बेकाल लगती है वो मेरी one of the favorite setting है हर audio में वो तो में compulsory रखता ही रखता हूँ वो चाहे दिपक देया channel हो या फिर दिपक देया 2.0 channel हो और उस setting का नाम है graphic EQ तो पहले हम इसे पूरे को double click करके select कर लेते हैं effect में हम जाएंगे और उसके बाद यह रहा graphic EQ ये settings मेंने कुछ कर रहा किये लेकिन हम बात करते हैं factory preset default ये आपको ऐसी कुछ setting देखने को मिलेगी अगर आप first time इसे open कर रहे हो तो तो ये क्या है बताता हूँ इस side के ये जो दीख रहे हैं आपको इनको उपर करने से आपकी voice में base बढ़ेगा example के लिए पहले में आप इनने up कर देता हूँ थोड़ा इनका level up करने एक बाद हम play करेंगे तो आप पाएंगे कि इससे voice में base बहुत ज़्यादा आ गया है preview हम करेंगे ये देखिए base बहुत ज़्यादा आ चुका है अगर और base बढ़ाना है तो इससे में और उपर करेंगे देखना फिर और ज़्यादा base आ जाएगा और हमारी जो voice हो बहुत ही deep लगने लगेगी इसके बाद अब देखना कभी अगर बनना हो तो base बनना लेकिन कभी भी दोता मत बनना लेकिन ये बहुत ज़्यादा base भी अच्छा नहीं लगता तो इसके base को हम थोड़ा सा कम करेंगे ये normally में इतना base रखता हूँ ठीके इतना में base रखता हूँ और इस side जो ही दिख रहे हैं आपको इनको अब करने से आपकी voice में trouble बढ़ेगा और trouble से voice बहुती clean, neat और एकदम crispy audio लगती है trouble बढ़ाने से तो trouble भी में ज़रूर बढ़ाता हूँ ठीके, तो trouble हम बढ़ा देते हैं आप बहुत ज़्यादा trouble भी नहीं करना है वनना बहुत ज़्यादा तीखी voice लगेगी तो ना तो बहुत ज़्यादा तीखी रखनी हो में और नहीं बहुत जादा दभी हुई बेस में बोई सकनी है एक हमें परफेक्ट वोई से यह तो हमने बेस बढ़ा दिया है यहाँ पर और यहाँ पर हमने यह टरवल भी बढ़ा दिया थोरी अब हम इसे देखते हैं किसा लग रहा है यह गबी अगर बणना है लेकिन कभी भी दोता मत बनना दो खहां पर हमने लेकिन इसके बाग भी अकर आपको और अची है एडिट करना है तो effect में हम जाएंगे base in trouble में हम जाएंगे तो first time जब आप इसे open करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की setting यहाँ पर दिखेगी तो मैं यहाँ पर base को थोड़ा बढ़ा देता हूँ trouble को one कर देता हूँ और यह azds में रहने देता हूँ start play button क्लिक करेंगे और जब यह play हो रही है उस वक्त अगर हम इसे enable करते हैं तो आपको यह different पता चलता है कि यह पहले किसी थी और enable होने के तूरंत बात इसी यह voice case हो गई है तो फिर से मैं आपको play करके बताता हूँ यह हम enable पर टिक हटा देते हैं और अब हम आपको play करके बताता हूँ कभी अगर बनना हो तो बाज बनना लेकिन कभी भी दोता मत बनना दोता बोलता तो बहुत है लेकिन ज़्यादा उचाय तक उड़ नहीं सकता बाज बोलता बहुत कम है लेकिन सबसे उचाय पर उचाय पर उचाय एक बाज तो बेस यहाँ पर मैं 5 रख रहा हूँ टरबल एक और यह एज़टी यहाँ पर में रहने दे रहा हूँ और अपलाई पर हम क्लिक करेंगे यहाँ पर अपलाई हो चुकी है और बहुत ही कमाल की ओडियो लग रही है अप और मैं भी लगबग हर वीडियो में यही सेटिंग अ लगब हाँदी तो उसके लिए मैं गरता हूँ एक जाम्पल के लिए यहाँ पर अगर बहुत ज़्यादा है तो ईफेक्ट पर हम जाएंगे और amplify पर हम click करेंगे ok पर click करूँगा देखो तो यह देखिए amplify apply करने के बाद में थोरी सी level में आ चुकी है अगर ऐसा करना हो तो कर सकते हैं otherwise जो normal natural है वो भी आप रख सकते हैं मैं तो recommend करूँगा कि जो normal है वही रखे लेकिन अगर बहुत जादा loud हो रही है तो फिर आप amplify apply कर सकते हैं या फिर बहुत जादा low voice है तो वहाँ पर भी आप amplify कर सकते हैं वहाँ पर ये level थोरा सा increase कर देगा तो एक बार ओर हम सुन लेते हैं कभी अगर बनना हो तो बाज बनना लेकिन कभी भी तोता मत बनना तोता बोलता तो बहुत है लेकिन जादा उचाय तक उड़ नहीं सकता बाज बोलता बहुत कम है लेकिन सबसे उचाय पर होता है एक बाज और बाकी पंच्यों का राजा होता है एक बाज तो ये तो voice हो चुकी है इसके बाद में next step आती है वो आती है कि इसे export करो और फिर अच्छा सा music find करके उसे अच्छे से edit करो बस यही एक process है अब हमें इसे export कैसे करना है फाइल में हम जाएंगे export पर हम click करेंगे और export as wave ये सबसे best form होता है किसी भी audio का तो कोशिश करें हमेशा wave form में ही अपनी audio को export करनी की तो export as wave पर हम click करेंगे ये कुछ भी आप नाम दे सकते हैं मैं कुछ भी देता हूँ यहाँ पर और save हम करेंगे ओके save हो जुकी है ठीक है तो ये तो थी दीपक देया चैनल की voice recording अब हम बात करते हैं दीपक देया 2.0 चैनल पर face के video में मैं अपनी voice को के से edit करता हूँ तो दीपक देया 2.0 चैनल पर तो maximum time में बोया माइक से record करता हूँ तो उसकी तो voice थोरी सी खराब आती इसके मुकाबले तो उसी की voice को मैं इसमें ले जा करके edit करके आपको बताऊंगा और आपको बताऊंगा कि क्या settings आपको करनी चाहिए अगर आप बोया माइक से अपनी voice record कर रहे हो तो ठीक है बोया माइक लाते हैं तो इस माइक को कर देते हैं हम side में और ये बोया माइक जो है यहाँ पर मैंने अपनी shirt पर लगा लिया है और इसी से अभी जो voice recording है वो हो रही है और ये बिल्कुल original voice है इसमें कोई भी किसी भी तरह की editing नहीं की गई है ये real है real आप सुन लो कि किसी लग रही है उसके बाद में हम इसे edit करेंगे कि ये किसी लगती है तो देखते हैं कि एडिट करने के बाद किसी लगती है तो पहले हम इसे stop कर लते हैं और लाते हैं PC में तो finally मैंने import कर लिए अपनी voice को Odacity में play करके देखते हैं कि यहाँ पर किसी लग रही है तो हम इसे play करते है तो इस mic को कर देते हैं हम side में और ये boyam आप देखोगे कि यहाँ पर दभी दभी voice आ रही है और बहुस जादा base type लग रही है तो यहाँ पर भी same में process करता हूँ दीपक दया 2.0 channel के लिए सबसे पहले तो मैं किसी खाली कोई part मिल जाए तो उसे में select करके noise reduction करता हूँ example के लिए मुझे यह मिला तो इस part को मैंने select किया effect में हम जाएंगे noise reduction पर हम जाएंगे get noise profile पूरे को हम select करेंगे effect में हम जाएंगे repeat noise reduction same process जो वहाँ पर हमने apply की थी तो पहले noise reduction हो चुका है background noise remove हो चुकी है इसके बाद में मैं यहाँ पर इसमें भी graphic EQ लगाता हूँ लेकिन यहाँ पर मैं base को कम कर देता हूँ क्योंकि boya mic already बहुत base देता है और बहुत ही गंदा वाला base देता है तो base में हाँ थोड़ा कम कर देता हूँ trouble में हलकी से यहाँ बढ़ा देता हूँ तो यह मैंने बढ़ा दी preview करेंगे तो इस mic को कर देते हम side में अभी भी बहुत लग रही है तो इसको बिल्कुल कम ही कर देता हूँ अभी थोड़ी base ज्यादा है इसका हम trouble बढ़ाने के लिए अब हम जाएंगे base and trouble में जो settings से वहाँ पर किती बस यहाँ पर reverb हमें नहीं लगाना है face game videos में क्योंकि यह को motivational video नहीं है यह explanation video है ओके सो यहाँ पर base हो रहा सा कम trouble बढ़ाया है यहाँ पर start play बेखम करते है तो इस mic को कर देते हैं हम side में और यह boya mic जो है यहाँ पर मैंने अपनी shirt पर लगा लिया है और इसी से अभी जो voice recording है वो हो रही है अब यहाँ पर मैं आपको before and after करके बताऊंगा तो play होगी पेले without base interval उसके बाद में बीच में इसको enable कर दूँगा तो आप different देखिया कि इसको apply करने के बाद में क्या different यहाँ पर आता है ठीक है जहां से दिखिएगा यहाँ पर मैं enable पर क्लिक करूँगा उसको बाद सुनना की voice में क्या different आता है तो play यहाँ पर मैंने कर दी तो इस mic को कर देते हैं हम side में और यह boya mic यहाँ पर मैंने अपनी shirt पर लगा लिया है और इसी से अभी जो voice recording है वो हो रही है और यह बिलकुल original voice है इसमें कोई भी किसी भी तरह की editing नहीं की गई है यह real है real आप सुन लो कि किसी लग रही है तो यह आप different देख सकते हैं अपनी साब से आप setting adjust कर सकते हैं अगर आपको base जाता चाहिए तो आप base बढ़ा सकते हैं अगर आपको trouble जाता चाहिए तो आप trouble बढ़ा सकते हैं अगर आप इसका level बढ़ाना तो इसका level अगर आप बढ़ाएंगे तो यह बहुत ज़्यादा loud होगी, कम करेंगे तो बहुत ज़्यादा loud आपकी voice थोड़ी सी level माँ जाएगी, ओके तो यहाँ पर मैं अप्लाइ करता हूँ, इसी setting के साथ में, यह apply में नहीं किया, quit, और यह final voice हमारी ready हो चुकी है, तो इस mic को कर देते हैं हम side में, और यह boya mic यहाँ पर मैंने अपनी shirt पर लगा लिया है, इसमें कुछ आता फरक तो नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत फरक जरूर है, तो यह थी मैंने live recording करके भी आपको बता दी, live edit करके भी आपको बता दी, जो म आपकी voice, मेरी voice से भी कई गुना अच्छी लगे, तो मित करता हूँ कि आज का वीडियो आप सबको बहुत ही helpful लगा होगा, अगर helpful लगा हो तो like करें, चैनल को यदि अब तक subscribe नहीं किया तो subscribe करें, और share करें इस वीडियो को उन लोगों के साथ में, जिसको इस वीडियो की जर्वत है, तो मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए, जय हेन, जय भारत!